आज के सत्र में जैसा राजल भैया ने प्रारंभ में कहा था कि हम लोग एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और उसकी तारीख 22, 23, 24 नवंबर की है। उसके तैयारी के बारे में बहुत ब्रीफली उन्होंने बात रखी है। मूल रूप से क्या आशय है और क्या हम लोग इसमें करना चाह रहे हैं उसके बारे में मैं एक संक्षिप्त बात रख देता हूँ। तो ये जो इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस है वो human values in higher education पर ये कॉन्फ्रेंस हर वर्ष करने का प्राविधान हम लोगों ने बनाया और मुख्य रूप से जो शिक्षा से जुड़े हुए लोग हैं उनको ध्यान में रखकर ये काम शुरू हुआ था। आशय हम लोग का यह है कि एक ऐसी समग्र दृष्टि स्वयं के बारे और पूरे मानवता के बारे, पूरे प्रकृति के बारे हम शेयर कर सकें एक दूसरे के साथ और वैसी दृष्टि को, वैसे विजन को पूरा करने के दृष्टि से शिक्षा का क्या स्वरूप होगा जिसके माध्यम से हम एक मानवीय समाज को सुनिश्चित कर पाएंगे, जिस मानवीय समाज में हम सभी का शुभ, एक एक व्यक्ति का और सभी का सुख और समृद्धि सुनिश्चित हो सके पीढ़ी दर पीढ़ी। तो मुख्य आशय यह है कि एक ऐसा Holistic Vision और उसको सुनिश्चित करने के अर्थ में जो मानवीय शिक्षा की आवश्यकता है उसको हम एक दूसरे के साथ शेयर कर सकें। जो मुख्य प्रयास है हम लोग का वो इस बात के लिए है कि जो मेन स्ट्रीम एजुकेशन है वो Holistic हो और वैल्यू बेस्ड हो, क्योंकि शिक्षा में एक बहुत पार्टीजन, you know, incomplete दृष्टि हम दें और बाद में उसको बाहर से भरने की कोशिश करें, वो तो कठिन काम है, ज़्यादातर समय होता नहीं है।
तो हम पूरे मेन स्ट्रीम एजुकेशन को ही एक समग्रता में और मूल्य आधारित बनाने के दृष्टि से क्या किया जा सकता है उस पर काम कर रहे हैं। और ऐसा जो समग्रता के साथ मूल्य आधारित शिक्षा होगी उसमें देखेंगे तो ये कुछ मुख्य बातें हैं। एक तो Holistic होना, उसका यूनिवर्सल होना, रैशनल होना, वेरीफाइबल होना और मानवीय होना, human, and it must lead to harmony, है ना। संगीत परस्परता में जो हमारा जीना है उसमें एक संगीत की स्थिति बन सके हर स्तर पर, ऐसा शिक्षा संस्कार होगा तो फिर ये तीन बातें जो नीचे लिखी हैं वो पूरी हो सकती हैं ना। तो जो व्यक्तिगत हमारा लक्ष्य है सुख और समृद्धि पूर्वक जीने का ना, उसको शिक्षा के माध्यम से एक मानवीय चेतना को विकसित करके हम उस लक्ष्य को पूरा कर सकते हैं। ऐसा होगा तो इसके प्रकाश में आज की जो समस्याएँ हैं उसको हम लोग उसके रूट्स में, है ना, सॉल्व कर सकते हैं। उसके जो मूलभूत कारण है उस जगह से ही उनको हम लोग ठीक कर सकते हैं प्रॉब्लम्स को। और अल्टीमेटली जो उपलब्धि होगी वो एक ह्यूमन सोसाइटी जिसमें हर एक के सुख का, सर्व सुख का काम हो सके पीढ़ी दर पीढ़ी। ये तो तीन बातें हो पाएंगी। इस आशय से हम लोग एक Holistic और ह्यूमन एजुकेशन की बात कर रहे हैं। इस पर जो हम लोग काम कर रहे हैं उसका जो एफर्ट है उसको सबके साथ शेयर करने के दृष्टि से ये कॉन्फ्रेंस हम लोग इंटरनेशनल लेवल पर करते रहे हैं, ताकि जो भी कुछ हम लोगों हम लोग कर पाए हैं उसको दूसरों के साथ शेयर कर सकें और दूसरे जो लोग इसके लिए उत्साहित होते हैं उनके साथ आगे का कार्यक्रम बना सकें। जी, तो अगर हम लोग देखेंगे कि अपने किस अप्रोच से हम लोग चल रहे हैं ना, किस प्रक्रिया से हम लोग चल रहे हैं, ताकि हम मानव का जो एस्पिरेशन है उसको हम पहचान भी सकें और पूरा भी कर सकें, और इसके प्रकाश में जो समस्याएं हैं उसको हम रिजॉल्व भी कर सकें, उनका समाधान ढूंढ सकें। तो तीन तरह की पॉसिबल अप्रोच हो सकती हैं। एक तो problem centric problem solving approach हो सकता है कि हमारा फोकस प्रॉब्लम पर है और उन प्रॉब्लम को हम सॉल्व करना चाहते हैं। दूसरा approach solution centric problem solving हो सकता है कि हमने ध्यान तो सॉल्यूशन पे रखा है, ओवरऑल क्या सॉल्यूशन हो सकता है, लेकिन अभी इमीडिएट जो कंसर्न है वो तो प्रॉब्लम को सॉल्व करने का ही है।
एक तीसरा अप्रोच हो सकता है, वो ये है कि हमारा ध्यान समग्रता में जो समाधान है, जो सॉल्यूशन है, उस पर है। और उस समग्रता में सॉल्यूशन को सुनिश्चित करने के लिए हम काम कर रहे हैं। और इन द प्रोसेस प्रॉब्लम का जो रूट कॉज है, वो रिजॉल्व हो पाता है। तो ये जो तीसरा अप्रोच है, उस पर हम लोग मुख्य रूप से काम कर रहे हैं। और इसमें देखेंगे तो इस काम को हम लोग परिवार से लेकर, है ना, व्यक्ति से लेकर परिवार, फिर समाज और पूरी प्रकृति तक, है ना, परिवार से लेकर विश्व परिवार तक सुनिश्चित करने के अर्थ में हम लोग प्रयास कर रहे हैं। इस अपेक्षा से कि ये काम अगर हो गया और एक मानवीय समाज सुनिश्चित हो गया तो फिर ये जो प्रॉब्लम आज के दिन दिख रहे हैं वो प्रॉब्लम सहज रूप से रिजॉल्व हो जाएँगे। जी, तो इस दृष्टि से अगर आज की स्थिति को देखें तो ये पता लगता है कि वास्तव में जो समस्या है वो तो ये है कि अभी तक हमको हमारा लक्ष्य स्पष्ट नहीं हुआ है। मानव का लक्ष्य क्या है ये स्पष्ट नहीं हुआ है। इसलिए मानव के लक्ष्य को पूरा करने के लिए जो प्रयास करना बनता है वो नहीं हो रहा है, और इसलिए मानव का लक्ष्य पूरा नहीं हो रहा है। ये बेसिक इशू है आज के दिन अगर देखेंगे तो, कि मानव का लक्ष्य क्या है वही स्पष्ट नहीं है। बहुत संकुचित रूप से हम सुविधा को ही मानव की आवश्यकता के रूप में पहचानते हैं और उस सुविधा को सुनिश्चित करने के लिए प्रयास करते हैं। वो नहीं होता है तो हमको भरोसा रहता है कि जब हो जाएगा तो चीजें पूरी पड़ जाएँगी, लेकिन जब सुविधा पर्याप्त हो भी जाती है तो भी ऐसा नहीं लगता कि हमारा लक्ष्य पूरा हो गया है। हम और बहुत सारी चीजों को ढूँढने लगते हैं और ये और क्या चीजें हैं वो स्पष्ट नहीं रहता है। तो ये जो सुविधा को लक्ष्य मानकर अभी करने लग गए हैं, तो इसका कोई तृप्ति बिंदु मिलता नहीं है। तो असली समस्या देखेंगे तो ये कि हमको अपना लक्ष्य स्पष्ट नहीं है, इसलिए उसके लिए प्रयास नहीं हो रहा है, इसलिए हमारा लक्ष्य पूरा नहीं हो रहा है, मानव के लिए जो लक्ष्य है वो, और इसलिए हम बहुत सारी समस्याओं को फेस कर रहे हैं। तो ये इतनी सारी जो प्रॉब्लम दिखती हैं वो इसके कारण है। रूट कॉज तो इसलिए इन प्रॉब्लम को सॉल्व करना होगा तो इसके रूट कॉज को ही ठीक करना पड़ेगा, जिस पर हम लोग आगे बात करेंगे। तो आज के दिन अगर देखें तो हमको बहुत सारी प्रॉब्लम दिखती हैं हर स्तर पर। व्यक्ति के स्तर पर बहुत सारी प्रॉब्लम दिखती हैं, परिवार के स्तर पर दिखती हैं, समाज के स्तर पर दिखती हैं, पूरे प्रकृति के स्तर पर दिखती हैं। और इन समस्याओं से हम बहुत परेशान हैं और इनसे छुटकारा पाना चाहते हैं और उसके लिए बहुत ढंग से प्रयास करते हैं। तो हर स्तर पर प्रॉब्लम दिखता है और उससे हम छुट्टी पाने के लिए जो है बहुत सारे एफर्ट कर रहे हैं और हर स्तर पर कर रहे हैं, व्यक्ति के स्तर पर, परिवार के स्तर पर, समाज के स्तर पर, पूरी प्रकृति के स्तर पर। और ये जो प्रयास चल रहा है ये कई तरह से चल रहा है, बहुत व्यक्तिगत स्तर पर भी चल रहा है, परिवार के स्तर पर भी चल रहा है, बहुत सारी संस्थाओं के स्तर पर चल रहा है। तो ऐसा अनेक स्तर पर हम सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं इन समस्याओं को जो व्यक्ति, परिवार, समाज, पूरी प्रकृति के स्तर पर हमको दिखाई पड़ता है। जी नेक्स्ट। लेकिन ये जो हम प्रयास करते हैं, जिसको हम लोगों ने कहा कि प्रॉब्लम सेंटर्ड Problem-solving का जो अप्रोच है, उससे चीजें हो नहीं पाती हैं ना। एक समय पर जाकर हम अटकते हैं। उसका एक दो उदाहरण हम लोग देख लेते हैं कि जैसे आज के दिन ये प्रॉब्लम है कि हम संबंध पूर्वक नहीं जी पा रहे, और उसकी एक एनालिसिस हम ये करते हैं कि कम्युनिकेशन का तरीका नहीं है, इसलिए हम संबंध पूर्वक नहीं जी पा रहे। तो ये जो कम्युनिकेशन का अभाव है, कम्युनिकेशन मीडिया का अभाव है, ये प्रॉब्लम हमको पड़ता है। तो जब हम लोगों ने इसको सॉल्व करने की कोशिश की तो टेलीफोन डेवलप किया। टेक्नोलॉजी के रूप में जो है पहले बेस फोन और मोबाइल फोन हो गया। अगर टेक्नोलॉजी के दृष्टि से देखेंगे तो हम बहुत सक्सेसफुल हैं, क्योंकि 80% से ज़्यादा लोगों के पास अभी फ़ोन हो गया है, लैंडलाइन हो चाहे मोबाइल हो। लेकिन अगर आप अपने से पूछेंगे कि ये जो मोबाइल इतना हो गया, हर एक के हाथ में है, उससे प्रॉब्लम सॉल्व हो गया क्या रिलेशनशिप का? तो अगर ये देखेंगे तो इतना लगता है कि टेलीफोन तो बढ़ गया, कम्युनिकेशन तो बढ़ गया। नेक्स्ट जा सकते राजल भैया।
हेलो जी, टेक्नोलॉजी इज सक्सेसफुल, ट्रांसमिशन बढ़ गया है, लेकिन क्या कम्युनिकेशन बढ़ा या कम हुआ है? उससे भी गंभीर सवाल यह है कि क्या हमारे संबंध में पहले से ज़्यादा अच्छी स्थिति बनी है या अन्यथा हो गई है? क्या अभी हमको ऐसा नहीं दिखता है कि परिवार के सदस्य, है ना, बहुत दूर दूर जो लोग हैं उनसे बात कर रहे हैं, लेकिन आपस में रिलेट करने के लिए सफल नहीं हो पा रहे। तो घरों में संबंध में दूरी बढ़ रही है और जो दूर दूर के लोग हैं उनसे हम मोबाइल में बात कर रहे हैं। मुझे ध्यान है एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हो रहा था भूटान में, और उसमें भूटान के जो मिनिस्टर हैं, कम्युनिकेशन मिनिस्टर, वो आए थे और उनसे जब कार्यक्रम के बाद ब्रेक के समय बात हो रही थी और ये सब बातें उनसे हुई, तो उन्होंने कहा अरे आप मुझे ही बताइए क्या कर सकता हूँ मैं। कहा मेरे तीन बच्चे हैं और सबके पास मोबाइल है, हमारे पास भी और इन तीनों के पास भी, और हम लोग एक जगह पर बैठे रहते हैं और सब लोगों से बात कर रहे होते हैं बाहर के लोगों से, लेकिन हमारा आपस में कोई कम्युनिकेशन नहीं हो पाता। पहले कम से कम मोबाइल ना था, मोबाइल नहीं था तो हम आपस में ज़्यादा कम्युनिकेट करते थे और ज़्यादा रिलेटेड फील करते थे। तो ये स्थिति अभी हम हर घर में तो देख ही सकते हैं। तो प्रॉब्लम सॉल्व होता है, जिसको अभी हम प्रॉब्लम मानते हैं, बट उसके सॉल्व होने से समस्याओं से हम निवृत्त हो जाते हैं और हमारा समाधान हमको उपलब्ध हो जाता है, ऐसा होता नहीं है। इसी तरह से दूसरा एक उदाहरण है, इसको मैं बहुत डिटेल नहीं करूंगा, कि 1960 के आसपास ये महसूस हुआ कि जो उत्पादन हम कर रहे हैं अनाज का, वो देश में जितने लोग हैं उनके लिए पर्याप्त नहीं पड़ रहा है, है ना। तो 1960 में बहुत सारी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ खोली गई और केमिकल फार्मिंग को प्रमोट किया गया। उसके फलस्वरूप ग्रीन रेवोल्यूशन हुआ, है ना, और ग्रीन रेवोल्यूशन तो सक्सेसफुल था, है ना, और बहुत मात्रा में उत्पादन का काम हुआ। लेकिन क्या अगर आप देखेंगे तो उससे ये जो इनसफिशिएंट फूड की प्रॉब्लम थी, हंगर की प्रॉब्लम थी, ये सॉल्व हो गई क्या? तो टेक्नोलॉजी वाज सक्सेसफुल, है ना। आज साठ साल बाद भी ऐसी स्थिति है कि चालीस प्रतिशत लोग, है ना, उनके लिए जो पौष्टिक भोजन की आवश्यकता है है ना, उनके हेल्थ को ठीक रखने के लिए, वो सुनिश्चित नहीं हो पा रहा है। और इतना ही नहीं कि लोगों का हंगर की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई है, बल्कि बहुत सारी प्रॉब्लम हेल्थ के दृष्टि से देखें, पोल्यूशन के दृष्टि से देखें, है ना, वो तो और बढ़ गई है। तो अभी आप अपने से पूछ सकते हैं कि सिचुएशन पहले से अच्छी हो गई है या पहले से ज़्यादा बिगड़ गई है। तो 1960 में शायद हमको ऐसा नहीं लग रहा था कि धरती रहने लायक न रह जाए ना, बहुत थोड़े समय में, लेकिन अभी तो ऐसा लगने लगा है। तो ये जो टुकड़े टुकड़े में हम प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करने का और सॉल्व करने का प्रयास करते हैं, उसकी स्थितियाँ क्या होती हैं उसको हम लोग आकलन कर सकते हैं। तो इन सबको बैकग्राउंड में रखते हुए, है ना, आगे जो हम लोग काम कर रहे हैं उसके बारे में रखता हूँ। तो एक अप्रोच है Problem-centric approach, जिसके बारे आज के दिन हम मेनली काम करते हैं। जो दूसरी पॉसिबिलिटी है वो Solution-centric approach का है। तो हम लोग जो काम कर रहे हैं उस Solution-centric approach को लेकर कर रहे हैं, और इसको अगर देखेंगे तो इसमें ये चार बातें हैं महत्वपूर्ण। पहला तो ये है कि हम समग्रता में चीज़ों को देख रहे हैं और इस समग्रता में जीते हुए कैसे हम मानव की आवश्यकता को, चाहना को पूरा कर सकते हैं और बाकी सबके लिए भी पूरक हो सकते हैं, परिवार से लेकर समाज और पूरी प्रकृति तक। तो उसकी स्पष्टता ये मुख्य बात है। तो इसको हम लोग कह रहे हैं clarity of all encompassing resolution. तो एक समग्रता में हम चीज़ों को देख रहे हैं, समग्रता में कैसे जीना है इसका समाधान हमारे पास है। फिर हम उस समाधान के साथ प्रयास कर रहे हैं कि ये जो समग्रता के साथ हमारा जीने का स्वरूप होगा उस पर हम कैसे जी सकते हैं, एक एक व्यक्ति से शुरू करके फिर परिवार और समाज और पूरा राष्ट्र और विश्व तक कैसे उसको कर सकते हैं, उसके लिए प्रयास कर रहे हैं। तो effort for all encompassing resolution, ये दोनों चीजें हो रही हों ठीक से, तो इसको करते हुए हम ये भी देख सकते हैं कि आज के दिन किन प्रॉब्लम को हम सॉल्व कर रहे हैं, है ना, मतलब किन प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं। तो उसको कह रहे हैं problem analysis in the light of all encompassing resolution. तो ये तीसरा काम है। और एक बार ये एनालिसिस प्रॉपर हो जाए तो उस प्रॉब्लम को जिसको अभी हम लोग फेस कर रहे हैं उसका रूट कॉज क्या है उसको हम पहचान सकते हैं और उसको रेक्टिफाई कर सकते हैं। बल्कि दो चीज़ें होंगी, अगर एक और दो पर काम करेंगे तो ये प्रॉब्लम अपने आप ही सॉल्व होने लगेंगे, बट उसको अगर ज़्यादा इंटेंसिटी के साथ करना है तो तीन और चार को हम करेंगे।
तो हम लोग इस अप्रोच से चल रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट राजुल भैया जी। तो our approach is basically solution centric approach. Under this solution centric approach, our effort is to develop, is for developing a shared vision, जो अभी पहले हम लोगों ने कहा है ना, and action for human education, and through that the emergence of a human society in which the well-being of all is realized generation after generation. तो ये सारी बातें हम लोगों ने शुरू में ही की थी, कॉन्फ्रेंस का जो आशय था उसके दृष्टि से, और यही हम लोग का मुख्य अप्रोच है जिस पर हम लोग काम कर रहे हैं, और उसी को हम लोग समय-समय पर है ना दूसरों से शेयर करने का और साल में एक बार इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पर शेयर करने का काम कर रहे हैं। जी नेक्स्ट। तो ये जो अप्रोच है अगर इसको देखेंगे तो इसके संदर्भ में एक दो बातें और हम लोग पूछ लेते हैं। नेक्स्ट चलते हैं नेक्स्ट जी। तो अगर इस अप्रोच को देखें जिसमें एक और दो मुख्य रूप से हम लोग काम कर रहे हैं और उसके प्रकाश में आवश्यकता होती है तो तीन और चार पर काम करते हैं। तो ये अप्रोच सही है या जो लेफ्ट साइड पर Problem-centric approach है ये सही है? तो इसके संदर्भ में कुछ बात हम लोगों ने पूछी है नीचे, is this approach enough और समथिंग मोर इज रिक्वायर्ड। फिर ये पूछ रहे हैं all four steps are necessary और something can be left out और एडेड। और तीसरा प्रश्न, प्रश्न पूछ रहे हैं कि अगर ये चारों को करना बनता है तो किस ऑर्डर में शुरू करेंगे, पहले एक और दो पर काम करेंगे फिर तीन और चार पे काम करेंगे, या पहले तीन और चार पे ही काम करने लग जाएँगे, है ना, और समय बचेगा तो एक और दो पर काम करेंगे। और अभी हम लोग क्या कर रहे हैं, इतने सारे चार प्रश्न इस संदर्भ में यहाँ पर रखें। इस पे अगर किसी को कोई बात रखनी हो या कोई प्रश्न हो तो आप पूछ सकते हैं। आगे चलकर हम लोग इसके आधार पर जब देखने जाएँगे तो कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स लेंगे जिस पर हम लोग ऑलरेडी काम कर रहे हैं और जो कॉन्फ्रेंस का मुख्य पैनल का डिस्कशन का बिंदु भी होगा, उन पर हम लोग थोड़ी बात करेंगे। बट यहाँ तक के संदर्भ में और ये जो चार प्रश्न यहाँ पर पूछे गए इसके संदर्भ में कोई अपनी बात रखना चाहे या कोई प्रश्न हो तो हम लोग रिस्पॉन्ड कर सकते हैं।
तो sir if we start from step three that is from problem analysis तो अगर प्रॉब्लम एनालिसिस से शुरू करेंगे तो फिर वो फिर Problem-centric approach ही हो जाएगा। तीन चार करेंगे और बाद में वन टू करेंगे then it will be same as the problem centric approach. Am I wrong, right और रॉन्ग?
हाँ, तो वही होता ही है। अभी हम प्रॉब्लम से जब शुरू करते हैं और सॉल्यूशन का हमको पता नहीं है, तो प्रॉब्लम को हम हैंडल करने के जो सही तरीका होगा वो तो होता नहीं है। और इसमें जो लेफ्ट साइड पे लिखा है ना, प्रॉब्लम भी जब हम बात करते हैं तो क्या प्रॉब्लम की बात कर रहे हैं या प्रॉब्लम के सिम्टम की बात कर रहे हैं। तो जैसे उदाहरण के रूप में देखिए, कोई व्यक्ति बीमार पड़ता है बार बार, है ना, अभी कैंसर हो गया उसको, कुछ हो गया, ये प्रॉब्लम है ना। ये प्रॉब्लम जो है कैंसर होने का, ये बेसिकली प्रॉब्लम की बात हो रही है या सिम्टम की बात हो रही है?
एक्चुअली वो सिम्टम की बात है।
सिम्टम की बात हो रही है ना। बेसिक प्रॉब्लम क्या है कि उसका जो है हिज बॉडी इज अनहेल्दी, ठीक है ना। सॉल्यूशन क्या है? To ensure that the body is healthy, ठीक। अगर हम इस सॉल्यूशन के लिए काम करेंगे, है ना, तो जो अनहेल्दीनेस है वो अपने आप ठीक हो जाएगा। वो हो जाएगा तो कैंसर होगा भी नहीं, ठीक है। तो अभी क्या प्रॉब्लम होती है कि हम प्रॉब्लम को सेंटर करके जब जाते हैं देखने, तो प्रॉब्लम को भी ठीक से नहीं देखते हम, तो उसका सिम्टम को देखते हैं। तो कैंसर हो गया, अभी उसको काट के हटा दिया, ठीक। वो कैंसर जो हो रहा था उसके कारण को तो हम कुछ नहीं किए, फिर वो छह महीना साल भर में वापस हो जाता है, ठीक है ना। तो जो अनहेल्दीनेस है उसका तो कुछ उपाय करने रहे, उसको हम प्रॉब्लम के रूप में आइडेंटिफाई भी नहीं कर रहे। और हेल्दी होना इसका सॉल्यूशन है, जिस पर अभी आगे हम लोग बात करेंगे, उस तक तो पहुँचते ही नहीं है। तो एक रोग होता है, फिर दूसरा रोग होता है, फिर तीसरा रोग होता है, यही करते रहते हैं, है कि नहीं। तो ये जो तीन और चार से काम शुरू कर देते हैं वो वर्क नहीं करता, क्योंकि वही कर दो का क्लैरिटी नहीं है तो प्रॉब्लम का एनालिसिस भी ठीक से नहीं होता। बहुत ही शॉर्ट टर्म, बहुत ही है ना लिमिटेड रूप में हम प्रॉब्लम को देखते हैं और उस लिमिटेड लेवल पर ही हम सिम्टोमेटिक रिलीफ चाहते हैं, ठीक है ये
सही है, बराबर है।
जी।
जी। ठीक है, बताइए। प्रशांत जी बताइए।
जी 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 नमस्ते नमस्ते सॉरी आ, जी ब- एक तो बहुत ही अच्छी बात बताई कि 1960 से आज अगर हम कंपेयर करेंगे तो इम्प्रूवमेंट है ऐसा लग रहा है। लेकिन ऐसा अगर सोचेंगे तो फिर ये वैल्यूएशन का काम ही हम <laughs> मतलब ऐसा बोलेंगे कि बहुत इम्प्रूवमेंट हो गया अभी कुछ जरूरत नहीं ऐसा तो नहीं ऐसा मेरा डाउट था। प्लीज थैंक यू जी।
नहीं नहीं, इम्प्रूवमेंट क्या हुआ? इम्प्रूवमेंट ये हुआ कि अनाज थोड़ा ज्यादा पैदा होने लगा, ये इम्प्रूवमेंट है।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल।
तो खाने के लिए अनाज मिलने की जहाँ तक बात है वो मिल सकता है आज के दिन। हम ना भारत में देखेंगे तो हम अपनी आवश्यकता से कुछ तीन चार गुना पैदा कर रहे हैं,
जी। बिल्कुल।
तो सबको मिल सकता है।
जी।
लेकिन क्या सबको मिल रहा है? क्योंकि समाज में जो संबंध होनी चाहिए, जो व्यवस्था होनी चाहिए, वो हम सुनिश्चित नहीं कर पाए।
अच्छा। जी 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 बस बस।
ठीक है ना?
हाँ हाँ वही वही मेरा हम्म,
तो क्या हो रहा है कि ये जो असमानता है, इनइक्वालिटी है, और बढ़ती जा रही है। ठीक है ना?
जी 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 जी।
अभाव बना हुआ है।
जी जी।
कुछ लोग बहुत अधिक खा ले रहे हैं, कुछ लोग बहुत भूखे रह रहे हैं।
<laughs> जी जी। अभाव भाव का अभाव है। जी जी बिल्कुल। जी।
तो ऐसा लगता है कि भाई प्रॉब्लम सॉल्व हो गया, बट रियल टर्म्स में नहीं हो पाता है।
हाँ। हाँ। अच्छा रियल लेकिन प्रोडक्शन बढ़ गया ऐसा तो हम बोल सकते हैं ना जो आपने मतलब बात रखी जा रही है। इम्प्रूवमेंट तो है प्रोडक्शन में इम्प्रूवमेंट है लेकिन समझ में इम्प्रूवमेंट नहीं सही समझ अभी आई नहीं है इतना तो मैं देख पा रहा हूँ।
हाँ,
जी।
समझ में, भाव में इम्प्रूवमेंट नहीं हुआ एक तो।
जी जी।
दूसरा, ये जो उत्पादन करने गए तो जो केमिकल डाले उससे धरती का, है ना, जमीन का स्वास्थ्य भी खराब हुआ।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल नर्चरिंग नहीं है करेक्ट।
अब हम लोग तो अब हम लोग डर रहे हैं कि पता नहीं कब धरती खत्म हो जाए।
<laughs> जी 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 आप हाँ।
इस साल के इस साल की गर्मी, इस साल।
जी छुट्टी का दिन है मैं कॉलेज में ही ग्राउंड पे ही हूँ धरती के साथ ही खेल रहा हूँ इसलिए <laughs> यही बात रख दी मैंने। Thank you. Ji ji thanks.
ठीक ठीक
I got it. नमस्ते। नमस्ते सभी को धन्यवाद।
ठीक, बढ़िया।
नमस्ते भैया।
नमस्ते नमस्ते।
भैया अभी आपने जैसे एक एग्जांपल दिया कि 1960s में हमने कुछ सोचा प्रोडक्शन बढ़ाने की, तो थोड़ा तो इम्प्रूवमेंट हुआ, लेकिन अभी भी जो सोच के प्रोडक्शन स्टार्ट किया था वो कहीं ना कहीं नहीं हो पाया। अभी भी इंडिया में देखा जाए तो काफी सारे लोगों को खाना नहीं मिलता और कुछ लोगों को जा, ज्यादा ही मिल जाता है। और कुछ लोग को जिनको ज्यादा है वो उन, उनको खाना नहीं है, वो जनरली जो ना वो कैसे हम पतले हों उस वाले पे फोकस उनका रहता है। तो मतलब बहुत ही ज्यादा इनइक्वालिटी है।
ठीक बात।
और दूसरी बात भी अब मैं ये कहना चाह रही थी कि जो हमको पता है, हमें सब कुछ पता है कि टेक्नोलॉजी कोई भी चीज आएगी अपने साथ वो उसके दुष्प्रभाव जरूर लाएगी, लेकिन उसके बावजूद भी अंधी अंधी दौड़ में भागे जा रहे हैं, नई नई चीजें ला रहे हैं, एआई ला रहे हैं, और बिना ये सोचे समझे कि हम एआई ले आएंगे या हम मशीन लर्निंग करेंगे या फिर हम आगे जाकर, एक तरफ चर्चा हो रही है कि एआई होगी, मशीन लर्निंग होगी, अ, काम जो है ना, जो कई सारे काम है जो ह्यूमन बीइंग करते हैं उसको वो रिप्लेस कर देगा। एक तरफ हम जिम में जाकर पैसा बर्बाद करते हैं और या अ, क्या कहते हैं उसमें एक्सरसाइज करते हैं कि हम फिट रहें, और दूसरी तरफ हम एआई बना रहे हैं कि हमें कम से कम काम करना पड़े। ये ये कितनी समझ समझ की कमी है या ये क्या चीज है ये, या हम किस चीज में भाग रहे हैं, मुझे तो सही में समझ में नहीं आता है।
देखिए देखिए अभी क्या है ना, ये दो तरह का चूक करते हैं हम लोग। एक चूक ये करते हैं कि टेक्नोलॉजी का अभाव ही प्रॉब्लम है, ठीक है ना। दूसरे छोर में जाकर ये कहते हैं कि टेक्नोलॉजी ही प्रॉब्लम है, जबकि ये दोनों ही प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना। प्रॉब्लम क्या है, हम जो स्किल्स डेवलप करते हैं, जो प्रोडक्शन करते हैं, जो टेक्नोलॉजी यूज करते हैं, उसके पीछे का जो वैल्यूज चाहिए है ना, उसका सदुपयोग करने के लिए वो वैल्यूज नहीं है, जिसके बारे आगे हम लोग बात करेंगे। तो वैल्यूज के बिना स्किल्स, ये जो हम कर रहे हैं इसमें प्रॉब्लम है। उपाय क्या है? स्किल नहीं होना प्रॉब्लम नहीं है, टेक्नोलॉजी नहीं होना प्रॉब्लम नहीं है, या टेक्नोलॉजी होना सॉल्यूशन नहीं है। टेक्नोलॉजी तो चाहिए लेकिन वैल्यू बेस्ड होना जरूरी है। ये दोनों का अगर आप साथ साथ नहीं जोड़ेंगे तो हम समस्याग्रस्त रहेंगे। तो कुछ लोग कहते हैं और टेक्नोलॉजी डेवलप करो, कुछ लोग कहते हैं टेक्नोलॉजी मत डेवलप करो। ये दोनों से रास्ता नहीं निकलेगा। ये जो टेक्नोलॉजी को यूज करने वाला मानव है उसकी वैल्यू सिस्टम ठीक है कि नहीं, वो चीजों को समग्रता में देख रहा है कि नहीं, उसके अर्थ में उसको डेवलप कर रहा है कि नहीं, उसके अर्थ में उसका उपयोग कर रहा है कि नहीं, ठीक है ना। उस पर आगे बात करेंगे, जब एजुकेशन की बात करेंगे तो इस बात को और थोड़ा हम लोग डिटेल करेंगे। ठीक है, बढ़िया। तो इतने के साथ हम लोग थोड़ा आगे बढ़ते हैं। जी जी राजुल भैया।
नेक्स्ट पीछे का स्लाइड जाते हैं, एक बार देखते हैं। और पीछे। जी तो ये बात हम लोगों ने की थी कि हम लोग जो काम कर रहे हैं वो एक और दो पर मुख्य रूप से काम कर रहे हैं। तो हमारे जीने का स्वरूप क्या होगा संपूर्णता में, उसकी एक क्लैरिटी है और उसके लिए हम प्रयास कर रहे हैं। ऐसा करेंगे तो ये जो समस्याएँ हमको दिख रही हैं वो सहज रूप से ही सॉल्व हो जाएँगी। नहीं भी होती हैं तो हम उनकी विधिवत एनालिसिस कर सकते हैं, तीन नंबर पे जो बात कही जा रही है, और फिर उससे छुट्टी पाने का जो तरीका है उस पर काम कर सकते हैं। और उसमें भी खास करके उसके जो मूलभूत कारण है, रूट कॉज है, उसको देखकर उसको रेक्टिफाई कर सकते हैं। इसके उदाहरण के दृष्टि से हम लोग तीन बातों को अभी रखेंगे, क्योंकि ये जो कॉन्फ्रेंस है उसमें ये तीन मुद्दों पर बहुत डिटेल हम लोग बात करने वाले हैं। तो उन तीनों मुद्दों पर थोड़ा सा ध्यान देकर देख लेते हैं। तो एक मुद्दा है हेल्थ का, है ना, इस पर हम लोग बात करेंगे। दूसरा मुद्दा है डेवलपमेंटल गोल्स का, SDGs का, और तीसरा मुद्दा है एजुकेशन का। ठीक है, तो पहले हेल्थ वाले मुद्दे को देखते हैं। तो हेल्थ वाले मुद्दे में देखेंगे तो अभी हम जो मानते हैं वो ये मानते हैं कि मानव जो है वो सिर्फ शरीर है, human being is equal to body. अभी ध्यान देकर देखने पर पता लगता है कि human being is not just the body but coexistence of self and body. तो एक तो ये महत्वपूर्ण बात है समाधान के दृष्टि से देखेंगे तो। फिर अभी हम ये मानते हैं कि सुखी होने के लिए क्या करना है, तो बाहर से कुछ अनुकूल सेंसेशन, संवेदना पा के हम सुखी हो सकते हैं, या दूसरे से अनुकूल भाव पाकर सुखी हो सकते हैं, और इसीलिए हम लगे रहते हैं। अभी समझेंगे तो पता लगता है कि हैप्पीनेस जो है वो हमारे मन की स्थिति है, और हम जब भी हारमोनी में होते हैं तो हम सुखी होते हैं, अंतर्विरोध में होते हैं तो दुखी होते हैं। इसलिए हर स्तर पर हम संगीत को, हारमोनी को देख सकें और उस भाव के साथ जी सकें तो हम निरंतर सुखी रह सकते हैं। तो कह रहे हैं harmony at all levels of being, इसके साथ हम जीते हैं तो सुखी रहते हैं। तीसरी बात यह कि हेल्थ के बारे में हम ये मानते हैं कि हेल्थ का मतलब है हमारी शरीर स्वस्थ रहे। अगर बहुत अच्छा मानते हैं तो, अभी तो उतना भी नहीं मानते, अभी तो मानते हैं कि बीमारियां ना हों, या बीमारी हो गई है तो उसको किसी तरह से दबा के रखे रहें, एग्रीवेट ना हो। तो अगर शुगर हो गया है तो शुगर के कारण और कोई समस्या ना हो, तो शुगर को नियंत्रित कैसे रख सकते हैं, इस तरह की बातें करते हैं। तो उसके लिए कुछ गोलियां खाते हैं, कुछ इंसुलिन लेते हैं, और ये सब चलता रहता है।
अभी ध्यान से देखेंगे तो हेल्थ के बारे जो बात अगर आप ठीक से करने जाएँगे तो ये पता लगता है कि अगर मानव को स्वस्थ रहना है तो ये तीन चीज़ों की जरूरत है। एक तो उसका मन स्वस्थ हो, उसके जो मैं है, कॉन्शियसनेस है, उसका स्वस्थ होना जरूरी है, उसके शरीर का स्वस्थ होना जरूरी है और उसके पूरे वातावरण का स्वस्थ होना जरूरी है। और ये वातावरण को देखेंगे तो परिवार, समाज, पूरी प्रकृति, ये उसका वातावरण है, क्योंकि इसी के साथ वो जी रहा है। तो परिवार में अगर संबंध ठीक नहीं है, अंतर्विरोध बना हुआ है, रोज का लड़ाई झगड़ा हो रहा है, तनाव है, है ना, तो आपका मन तो खराब रहता ही है, और फिर जो मन खराब है वो धीरे धीरे शरीर के जगह पर दिखाई पड़ने लगता है। इसके लिए बहुत उदाहरण मुझे देने की जरूरत नहीं है, आप सब लोग इसका, है ना, एक्सपीरियंस किए हुए लोग हैं। तो ये कह रहे हैं कि अगर human being has to be healthy तो दिस ऑल थ्री हेल्थ, है ना, health of the self, health of the body and health of the environment has to be ensured. और ये हेल्दी एनवायरनमेंट होने के लिए जैसा कहा कि परिवार, समाज और पूरा प्रकृति का जो वातावरण है वो ठीक होना चाहिए, तब उसमें मानव हेल्दी रह सकता है। जी नेक्स्ट, अभी जो कर रहे हैं उसको अगर देखेंगे तो happiness is sought through sensation and getting the right feeling from others. ये दो बातें अभी कही थी हम लोगों ने। इससे अगर सुखी होने जाते हैं तो उसका आउटकम क्या है उसको अगर देखेंगे तो पता लगता है कि आप बहुत अधिक, है ना, कंजम्पशन करने लगते हैं, क्योंकि जो चीज़ आपको स्वाद में ठीक लगती है उसको आप और अधिक और अधिक खाने जाते हैं, है ना। तो एक्सेसिव कंजम्पशन और ओवर इंडल्जेंस ये हो जाता है। उसका रिजल्ट क्या है, आपका शरीर जो है उसको पचा नहीं पाता और शरीर बीमार होने लगता है या शरीर में वो इकट्ठा होने लगता है। जो अभी इंगित कर रही थी, है ना, कि ज़्यादातर लोग जो ओवरवेट से सफ़र कर रहे हैं, ओबीसी है ना, ओबीस जो हैं हो गए हैं, वो ओबीस जो लोग हैं वो बेसिकली वो है जिनका शरीर इतना मोटा हो गया है कि उनके लिए अब मुश्किल हो गया है। तो ओबेसिटी में देखेंगे तो आज इस देश में 20% के आसपास लोग ओबेसिटी से सफ़र कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि संवेदना से सुखी होने के लिए वो एक्सेसिव कंजम्पशन कर रहे हैं, ओवर इंटेलिजेंस कर रहे हैं, है ना। और वो सेंसेशन के साथ क्यों कंज्यूम कर रहे हैं इतना? क्योंकि सुखी होना चाहते हैं सेंसेशन से।
उससे होता क्या है, एक तो सुख की निरंतरता होती नहीं, क्योंकि कितना खाएंगे, एक समय के बाद पेट भर जाता है, फिर खाना मुश्किल है, स्वाद चला जाता है, फिर गला भर जाता है, अब तो आप खा ही नहीं सकते। तो continuity of happiness through sensation ये तो हो ही नहीं सकता, ठीक। और इस विधि से जब हम सुखी होने जाते हैं, शरीर से, सुविधा से, संवेदना से, तो उसका बहुत सारा इम्पैक्ट परिवार में, समाज में और फिर पूरे प्रकृति में पड़ता है। तो ये नीचे लिखा हुआ है कि over eating, consumption of junk food etcetera is common, a large number of diseases are psychosomatic in nature, ठीक है ना। तो शरीर के लिए कुछ कर रहे हैं, मैं की हालत तो खराब है, है ना, इसलिए मैं की हालत खराब होने के कारण बहुत सारी बीमारियां हो रही हैं, जिसको साइकोसोमेटिक कह रहे हैं। और पूरा एनवायरनमेंट को देखेंगे तो वो तो ठीक हालत में है भी नहीं, और हम उसको और एक्सप्लॉइट भी करते रहते हैं। So the environment is exploited is not you know a major concern, इसलिए उसकी हालत खराब और करते जा रहे हैं। ये आज के दिन का स्थिति है। अभी ठीक से देखने जाएंगे तो ये बात ध्यान में आती है, समाधान के रूप में, रेजोल्यूशन के रूप में देखेंगे तो health of the environment, family, society, nature, ये तो बैकग्राउंड के रूप में सही होना जरूरी है। तो जब किसी भी मानव को देखेंगे तो इन सब के साथ ही जी रहा हो, परिवार के साथ, समाज के साथ, प्रकृति के साथ, तो इन सब का स्वस्थ रहना तो जरूरी है, ठीक है ना। उसके साथ उसका जो काम होगा वो ये दो चीज होगा, एक तो हेल्थ ऑफ द सेल्फ को इंश्योर करना और दूसरा फिर शरीर के स्वास्थ्य को सुनिश्चित करना। इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि पहले हेल्थ ऑफ द सेल्फ को सुनिश्चित करना जरूरी है और ये हमारा मेन फोकस होगा, क्योंकि अगर सेल्फ स्वस्थ है तभी सेल्फ में ये जिम्मेदारी का भाव होगा। ये सेल्फ रेगुलेशन लिखा हुआ है, ई एल एफ जो लिखा है उसके आगे S, self regulation towards body, तो शरीर के प्रति संयम का भाव होगा। अगर सेल्फ खुद स्वस्थ है तो, और शरीर के प्रति संयम का भाव होगा, उसके प्रति जिम्मेदारी का भाव होगा, तो फिर शरीर को वो स्वस्थ रख पाएगा। तो ये महत्वपूर्ण है कि सेल्फ का स्वस्थ रहना जरूरी है। अगर सेल्फ स्वस्थ नहीं है तो उसके ओवर इंडल्जेंस होने की संभावना है, ठीक है ना। और शरीर को स्वस्थ रखने के बदले उसको वो हानि भी पहुंचा सकता है।
ठीक है ना, उसको हानि पहुंचा सकता है, और वैसा भी हो ही रहा है। तो ये लिखा है कि health of the self is to be ensured and this is the main focus, then only we can work for health of the body as discuss detail further. उस पर आगे बात करेंगे, बट ये तैयारी चाहिए हेल्थ ऑफ द सेल्फ की। और अभी जितने भी हमारे हेल्थ प्रोग्राम है उसमें कहीं भी सेल्फ के होने का ही पता नहीं है, तो उसके स्वस्थ रहने के लिए कुछ करने की बात तो होती नहीं है, ठीक है ना। तो इतने के साथ अब आगे देखते हैं कि अगर हमको ये स्पष्ट हो गया कि भाई आदमी सेल्फ और बॉडी दोनों का कोएग्जिस्टेंस है और सेल्फ का हेल्थ जो है वो इम्पोर्टेंट है और उस हेल्थ को हम सुनिश्चित कर रहे हैं, तो इस सेल्फ में जो संयम का भाव होगा, सेल्फ रेगुलेशन का भाव होगा, उसके तहत बॉडी के लिए वो क्या करेगा, बॉडी को स्वस्थ रखने के लिए, उसका डिस्क्रिप्शन यहाँ पर है, ठीक है ना। तो हेल्दी रहने के लिए एक तो अपना इनटेक और डेली रूटीन, तो जो भी वो खा रहा है, पी रहा है, सांस ले रहा है, वो सही हो, उसकी दिनचर्या सही हो, इस पर काम करेगा। शरीर से श्रम करे ताकि शरीर का एक्सरसाइज प्रॉपरली होता रहे, है ना। और अगर श्रम नहीं कर रहा है तो कम से कम एक्सरसाइज तो करे शरीर को स्वस्थ रखने के दृष्टि से। उसके बाद अपने शरीर के अंगों को और अपने सांस को व्यवस्थित रखने के दृष्टि से जो आसन और प्राणायाम की बात है, तो postures for regulating internal and external body organs and regulated breathing, तो इसके लिए काम करेगा। ये तीन स्तर पर काम होगा तो शरीर स्वस्थ रहेगा। इस तीन स्तर पर काम होगा तो ये शरीर स्वस्थ रहेगा। और ये हम सब खुद कर सकते हैं अगर हमारा सेल्फ रिजॉल्व है, हारमोनी में है, तो हम शरीर के प्रति जिम्मेदारी का भाव महसूस करते हुए खुद ही कर सकते हैं इस काम को, अपने में, परिवार में। उसके लिए किसी डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं है, किसी एक्सपर्ट के पास जाने की जरूरत नहीं है। इतने को करते हुए अगर शरीर में कोई रोग होता है, इन्फेक्शन के कारण, बाहर से कुछ चोट पर लग जाने के कारण, तब फिर ये जो चौथे नंबर की बात है उस पर काम होने की जरूरत पड़ेगी, है ना। एक तो मेडिसिन के रूप में और फिर ट्रीटमेंट के रूप में। अभी आप देखेंगे तो एक तो सेल्फ के हेल्थ की बात होनी रही है, इन्वायरमेंट की हेल्थ की बात होनी रही है। जब शरीर के हेल्थ की भी बात हो रही है तो एक दो तीन की बात नहीं हो रही है, सिर्फ चौथे की बात हो रही है, और वो उसमें भी जो फोकस देखेंगे तो ट्रीटमेंट की बात हो रही है। तो अगर Solution-centric approach होगा, Holistic approach होगा, तो अभी जो हम लोगों ने कहा उस हेल्थ के लिए हम इतना इंश्योर करेंगे कि हेल्थ ऑफ द एनवायरनमेंट को इंश्योर करेंगे, हेल्थ ऑफ द सेल्फ को इंश्योर करेंगे, और उसके साथ हेल्थ ऑफ द बॉडी को इंश्योर करेंगे।
इतने के साथ अब देखते हैं आगे कि ये जो Solution-centric approach की बात हम लोगों ने हेल्थ के संदर्भ में की, उसी को अभी जो Sustainable Development Goal की बात अभी पूरे विश्व में हो रही है, उसको देखने जाएँगे तो कैसा दिखेगा। तो आप सब परिचित ही हैं कि आज के दिन यूनाइटेड नेशन ने बहुत जोर देकर ये कहना शुरू किया है कि किसी भी राष्ट्र की नीति बनाते समय, है ना, ये इंश्योर करना जरूरी है कि ये जो सत्रह गोल यूनाइटेड नेशन ने निश्चित किए हैं, है ना, इसको वो डेवलपमेंट प्लान जो है वो सुनिश्चित करते हैं, ठीक है ना। तो अभी हम लोग देखेंगे अगर, तो ये एक तरह से Problem-centric approach है, Problem-centric Problem-solving approach. हम लोग जो उसके लिए सॉल्यूशन सेंट्रिक, है ना, सॉल्यूशन एफर्ट की जो बात कर रहे हैं उसको देखेंगे तो वो दाहिनी तरफ लिखा है कि अगर ह्यूमन गोल को ठीक ठीक आइडेंटिफाई करें और उसको पूरा करने के लिए अगर ठीक से कार्यक्रम बनाएँ, है ना, तो ये जो प्रॉब्लम दिख रहे हैं वो अपने आप ही सॉल्व हो जाएँगे, या इस स्पष्टता के लाइट में इनको हम ज़्यादा अच्छे से एनालिसिस कर पाएँगे और उसको पूरा रेक्टिफाई कर पाएँगे। तो दाहिनी तरफ जो देखेंगे ये Solution-centric approach की जो बात है उसमें ये पांच लक्ष्य के रूप में, गोल के रूप में ह्यूमन बीइंग के लिए आइडेंटिफाई किया हम लोगों ने। Right understanding and right feeling in every individual leading to happiness, health in every individual's body, prosperity in every family, fearlessness, trust in the society, and mutual enrichment at the level of nature, at the level of existence. ये इतना इंश्योर हो जाए, इसके लिए जो करना बनता है उसमें कम से कम इन पांच डायमेंशन में तो काम करना बनता ही है, है ना। एजुकेशन एंड संस्कार पर, हेल्थ एंड सेल्फ रेगुलेशन पर, प्रोडक्शन एंड वर्क पर, इस तरह से जस्टिस एंड प्रिजर्वेशन पर, एक्सचेंज एंड स्टोरेज पर, और आगे के और सिस्टम्स भी हम लोग सोच सकते हैं, बट इतने में तो काम करना बनता ही है। और इसको करने जाते हैं तो सबसे पहले अपने से ही शुरू करना पड़ता है, तो सेल्फ डेवलपमेंट की बात है, फिर परिवार में, टीम में, है ना, इसको हम कर सकें, टीम डेवलपमेंट की बात है, और अल्टीमेटली उसको समाज के स्तर पर इम्प्लीमेंट कर सके तो सोसाइटल डेवलपमेंट की बात कर सके। तो इतने को अगर केंद्र में रखकर देखेंगे तो ये जो सत्रह गोलों की बात हो रही है और उसके अभाव की जो बात हो रही है वो अपने आप ही रिजॉल्व होने लगेंगे। उसके संदर्भ में एक दो एग्जाम्पल्स आगे देख लेते हैं हम लोग, बाकी को आप खुद वर्कआउट कर सकते हैं। तो अभी अगर देखेंगे
सर नमस्ते।
तो SDG वन जो है, जी।
सर एक प्रश्न पूछ सकता हूँ अभी?
अभी थोड़ा रुक जाएँगे तो ठीक है, क्योंकि टाइम अपने पास अब बहुत है।
ठीक है सर।
मैं इस पार्ट को पूरा कर देता हूँ अपना प्रेजेंटेशन, फिर अपन करेंगे है ना प्रश्न के लिए।
ठीक है सर। ठीक है सर। ठीक।
तो जैसे अभी SDG वन में देखेंगे तो कह रहे हैं नो पॉवर्टी, ठीक है ना। अभी इसके लिए जब काम करने जाते हैं उसके नीचे विवरण लिखा हुआ है कि बहुत सारा काम किया कि इसके लिए जीडीपी अगर बढ़ जाए तो ये सब काम ठीक हो सकता है, कोई पॉवर्टी नहीं रहेगी। और एक लंबे समय तक काम करने के बाद का एक्सपीरियंस है कि पॉवर्टी तो बनी हुई है, है ना, और ये जो जीडीपी बढ़ाने का जो प्रयास हुआ उसके साथ बहुत सारे साइड इफेक्ट्स हो रहे हैं। तो इंटरेस्टिंग है, इसमें ये लिखा है कि पहले जो कंजम्पशन था वो जो डिप्राइव लोग थे उनका कंजम्पशन 2.5 के लेवल पर था और अभी 2 पॉइंट के लेवल पर आया है, मतलब कम हो गया कंजम्पशन। जो सबसे ज़्यादा प्रिविलेज लोग हैं उनका अगर देखेंगे तो उनका कंजम्पशन लेवल कुछ 20 था, अभी 27 हो गया है। ऐसा है राजुल भाई, ठीक पढ़ रहा हूँ मैं?
जी गणेश जी ठीक है ये, और इसका डेटा सोर्स भी लिखा हुआ है, यूएनईपी एंड आईआरपी 2019 का डेटा है।
जी। तो यूनाइटेड नेशन का ही ये डाटा है जो कह रहा है कि 2017 से 1990 से 2017 का अगर देखेंगे तो जो अधिक खा रहे थे वो और अधिक खाने लगे हैं। जो 2.5 की तुलना में उसका कंजम्पशन 20 था, अभी गरीब वालों का 2 हो गया है और धनी जो है उसका 27 हो गया है, तो ऑलमोस्ट 10 गुना पहुंच गया है। पहले जो है करीब करीब 8 गुना था, अभी 10 गुना पहुंच गए हम लोग, 10 के 15 गुना पहुंच गए, 14 गुना। तो ये हो रहा है सारा। अभी हम लोग जो प्रपोज कर रहे हैं उसमें ये कह रहे हैं कि working for a system that aims for prosperity in every family. तो इसके लिए प्रयास किया जाए कि हर परिवार में समृद्धि हो जाए, हर परिवार में आवश्यकता से अधिक की उपलब्धि हो जाए। उसके लिए क्या करना है, तो ये सारी बातें लिखी हैं। Education so that everyone can rightly identify their needs. तो वास्तव में जो सुविधा की आवश्यकता है उसको पहचान लेना और उसके लिए आवश्यक शिक्षा होना, ये सबसे जरूरी काम है। अन्यथा आवश्यकता नहीं पहचानते, ओवर कंजम्पशन में जाते हैं, तो सुविधा भी खराब करते हैं, शरीर भी खराब करते हैं।
फिर education such that there is a feeling of relationship amongst all. तो दूसरे के प्रति संबंध का भाव होगा तो हम दूसरों से शेयर करने का सोचेंगे, न कि दूसरे को एक्सप्लॉइट करने की सोचेंगे, न कि ओवर कंजम्पशन की सोचेंगे। Education so that every family has the skills and sustainable production can produce something that is required. तो ऐसी शिक्षा दें जिससे हर एक परिवार के व्यक्ति के पास कुछ स्किल्स हों, है ना, उत्पादन की और सस्टेनेबल उत्पादन की। उससे हर परिवार कोई सार्थक आवश्यक उत्पादन कर सकता है। फिर जो उत्पादन किया गया उसको संबंध पूर्वक एक दूसरे से आदान प्रदान करने का एक्सचेंज सिस्टम हो हमारे पास। फिर हमारा सदुपयोग करने का मानसिकता हो। जब हम सदुपयोग करते हैं तब हमको दिखता है कि आवश्यकता से अधिक है। दुरुपयोग करने पर कभी पता नहीं चलता कि आवश्यकता से अधिक है कि नहीं। तो अभी अपने घर में हम लोग देखेंगे तो इतनी सारी चीजें लाकर इकट्ठा किए, उसका कभी उपयोग ही नहीं किए, वो इकट्ठा ही हो रहा है। अगर उसका उपयोग करने जाएँगे तब आपको पता लगेगा कि आवश्यकता से अधिक है। ये सब करेंगे तो हर परिवार में समृद्धि हो सकती है। ये अप्रोच है जिससे हम चलेंगे तो पॉवर्टी अपने आप दूर हो सकती है। इनफैक्ट अगर लौट कर देखेंगे तो बहुत सारे समाज ऐसे थे जिनमें ये प्रोस्पेरिटी थी, लेकिन जो एक एक्सप्लोइटेशन का मोड बनाया गया उसके तहत उनको डिप्राइव होना पड़ा। तो भारत का भी देखेंगे तो साढ़े सत्रह सौ में अगर देखेंगे तो भारत में उनका विवरण है कि बहुत समृद्धि है, है ना, कोई भी परिवार भूखा नहीं रहता। अभी देखेंगे तो बहुत परिवार है, फोर्टी परसेंट बता रहे हैं जो ठीक से खाना नहीं मिलता उनको। तो ये बात है। इसी तरह से बाकी गोल के बारे में देख सकते हैं, SDG टू का, फोर का, फाइव का, ये सब है। तो इसके डिटेल में मैं नहीं जाता हूँ, आप लोग उसको देख लीजिएगा, बट आशय उसको मैंने स्पष्ट कर दिया। फूड के बारे में यहाँ लिखा हुआ है कि करीब करीब इतना फूड हम उत्पादन कर रहे हैं पूरे विश्व में कि जितनी जरूरत है उसका छः गुना है। और जो वेस्टेज को देखेंगे वो इतना है कि तेरह सौ करोड़ लोग खिलाए जा सकते हैं, ठीक है ना। तो प्रॉब्लम हंगर का जो है वो ये नहीं है कि सुविधा नहीं है, फूड नहीं है, ठीक है ना। या तो हम ध्यान नहीं दे रहे हैं, एक दूसरे के बारे कंसर्न नहीं है, या हम राइट यूटिलाइजेशन नहीं कर रहे, ओवर कंजम्पशन कर रहे हैं, या हम दूसरे के साथ संबंध को नहीं फील करते।
तो ये सारे इश्यूज हैं, इसलिए लिखा है आर बी कॉन्शियस, एक मिनट राजू भैया, consumers have we understood right utilization. अभी जो प्रॉब्लम है, is it just a question of problem production और a question of distribution और a question of living in relationship, you know, lacking this relationship. And ultimately देखेंगे तो ये क्वेश्चन जो है वो it is a problem of right understanding. इसलिए एक मानवीय शिक्षा संस्कार की जरूरत है ताकि हमारी समझ ठीक हो सके, ताकि हमारा संबंध का भाव ठीक हो सके, ताकि उस संबंध के भाव के तहत हम ठीक से आपस में वितरण कर सकें। तो ऑलरेडी प्रोडक्शन तो ज़्यादा हो ही रहा है, पूरे विश्व के लोगों की जरूरत से छः गुना ज़्यादा हो रहा है, तो फिर हर एक में समृद्धि प्रोस्पेरिटी हो सकती है प्रोडक्शन वाइज। जी, तो ये जो गोल एक दो तीन है वो सॉल्व हो सकता है समझ के साथ, संबंध के भाव के साथ, है ना, सदुपयोग के साथ और एक दूसरे के साथ, है ना, पूरकता के अर्थ में आदान प्रदान पूर्वक। जी, तो ये सारे डिटेल्स हैं, अब मैं और डिटेल को नहीं करता हूँ क्योंकि टाइम अपने पास कम है। तो ये सारा SDG को आप देख सकते हैं। इसी तरह से एजुकेशन में देखेंगे तो ये तीसरा टॉपिक है जिस पर हम लोग Panel Discussion रखने वाले हैं, है ना। तो जैसा मैंने मेंशन किया था कि आज के दिन देखेंगे तो क्या अप्रोच है, तो हम स्किल एजुकेशन देना चाह रहे हैं। ये सारा इंजीनियरिंग और मैनेजमेंट और ये सबको देखेंगे तो हम बेसिकली स्किल एजुकेशन की बात कर रहे हैं। सॉल्यूशन क्या है? Holistic value based skill education दिया जाए। तो स्किल एजुकेशन ना दिया जाए ऐसा नहीं है, लेकिन ये स्कूल स्किल एजुकेशन जो है वो वैल्यू बेस्ड होना जरूरी है। तो अगर सिर्फ स्किल दे रहे हैं तो at the most it addresses the needs of the body. अगर वैल्यू बेस्ड स्किल एजुकेशन देंगे तो it addresses the need of the self and the need of the body. आज के दिन देखेंगे तो right understanding is not in the focus. The capacity to live in relationship with other human being also is not in focus. ये तो हम सब लोग देख ही सकते हैं। और अभी फोकस क्या है अगर देखें आज के इंजीनियरिंग के, टेक्नोलॉजी के बच्चों को, मैनेजमेंट के बच्चों को, तो the core focus is to accumulate more and more, to consume more and more, rather than to produce what is required and utilize it rightly. तो आप देख सकते हैं कि ये समस्या हम झेल रहे हैं कि नहीं अभी के दिन। अगर एक holistic value based skill education हम देंगे तो ये तीनों चीज़ें इंश्योर होंगी। Right understanding in every child, the capacity to live in relationship with other human being, the capacity to identify the need of physical facility, ये हम कर पाएंगे। The skills and practice for sustainable production of more than what is required. तो ये जो ऊपर का एक और दो को करके जब तीन को करने जाएंगे तब हम सुविधा का उत्पादन कैसे ठीक से करें सस्टेनेबल वे में, ये भी तय कर पाएंगे।
है ना, और उसका सदुपयोग कैसे करना है इसको भी तय कर पाएंगे। तब ये पता लगता है कि प्रॉब्लम स्किल्स का नहीं है, टेक्नोलॉजी का नहीं है, प्रॉब्लम वैल्यूज़ के ना होने का है। इसलिए वैल्यूज, वैल्यूज़ को सेंटर में लाना जरूरी है और फिर एक holistic Value-based Education ensure करना जरूरी है। और अगर ऐसा करेंगे तो इसमें हर एक के लिए समृद्धि का भाव सुनिश्चित हो सकता है। इस दृष्टि से आईसीटी ने बहुत जो है लीडिंग स्टेप लिया है और ये सबको करने के लिए एक Holistic Value-based Education का फ्रेमवर्क है ना डेवलप किया, जो <clears throat> मानवीय शिक्षा को सुनिश्चित कर सकता है और मानवीय आवश्यकताओं को पूरा करने का रास्ता प्रशस्त कर सकता है। खास करके जो भारतीय संविधान और फिर एनईपी 2020 में और उसमें ये यूएन SDGs इंक्लूडेड हैं, है ना, इनके दृष्टि से अगर देखेंगे तो ये जो प्रपोज्ड फ्रेमवर्क है, है ना, यूनिफाइंग फ्रेमवर्क है जो एआईसीटी ने प्रपोज किया है, जिसको दाहिनी तरफ हम लोगों ने वो बुकलेट करीब डेढ़ सौ पेज की बुकलेट है जो एआईसीटी द्वारा जो है रिलीज्ड है। तो एआईसीटी ने ये प्रपोजल जो दिया है, इससे ये सारे जो एस्पायरेशंस हैं हमारे ह्यूमन बीइंग के वो पूरे किए जा सकते हैं थ्रू राइट एजुकेशन एंड संस्कार। और ये एजुकेशन का देखेंगे तो ये तीन मेन कंपोनेंट है। एक तो education on values founded on holistic and human world vision, that is understanding the harmony. इसके साथ जो हमारे में वैल्यूज बनते हैं वही Universal Human Values हैं, इसकी बात की है। फिर ऐसा जीना हो सकता है, ऐसे ट्रेडिशन में लोगों ने जिया है, है ना, पूरा नहीं तो पार्टली तो जिया ही है, उसके जो लाइव उदाहरण है उनके बारे में बात की गई है। और इनके, इन दोनों के आधार पर फिर कैसा स्किल्स हमको देना बनता है, है ना, तो learning skills for living in harmony and their practice, nature friendly and human friendly, ऐसी टेक्नोलॉजी, ऐसी स्किल्स को डेवलपमेंट का काम। ये तीन मेजर पार्ट है जो प्रपोजल है ये Holistic Value-based Education का। और ये सारा काम हम लोग निश्चित रूप से लोकल लैंग्वेज में, मदर टंग में कर सकते हैं, है ना, वो भी एक इसका इंटीग्रल पार्ट है जी। और इस सबको करने जाएंगे तो आज के जो इंस्टीट्यूशंस हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन, जो कॉर्पोरेट यूनिवर्सिटीज़ हैं, जो गवर्नमेंट है, है ना, उनका जो रोल अगर देखेंगे तो ये दिखता है कि एक ऐसा इन्वायरमेंट हम उपलब्ध करा सकें मानवीय शिक्षा संस्कार के लिए, है ना। तो मैनेजमेंट, फैकल्टी एंड स्टाफ उनमें ये दृष्टि, ये दर्शन, है ना, ये समझ पैदा हो सके और उसके साथ वो जी सके, है ना। और उसके लिए जो content and process of education है ना, वो Holistic और ह्यूमन होना है, उसको इंश्योर किया जा सके। तो ये काम अगर करेंगे इंस्टीट्यूशंस तो ये जो प्रयास है ह्यूमन एजुकेशन का और उसके थ्रू ह्यूमन सोसाइटी का, वो पूरा हो सकता है। ऐसा ह्यूमन एजुकेशन को हम लोग तीन स्टेप पर इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, value education, value based education and value based living के थ्रू। उसके डिटेल्स तो आप सब लोग को ध्यान में है ही कि एग्जिस्टिंग करिकुलम में ह्यूमन वैल्यूज को इंट्रोड्यूस करना, फिर सारे सिलेबस को इसके आधार पर वैल्यू बेस्ड होना, और फिर वैसा जीने का एक पूरा वातावरण इंस्टीट्यूशन में बनना। इसमें खास करके जो रेगुलेटरी बॉडीज़ हैं वो इस बात से शुरू कर सकते हैं कि ये सब करने के दृष्टि से जो पैरामीटर्स हैं उनको एक प्रॉपर वेटेज दें ताकि इंस्टीट्यूशंस, है ना, एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस और यूनिवर्सिटीज़ इस पर ध्यान दे सकें और इस पर काम कर सकें, और ऐसा वो करना चाहते हैं तो उस प्रोसेस को फैसिलिटेट किया जा सके। जी, तो अल्टीमेटली देखेंगे तो ये बात है ना, जो कहा हम लोगों ने कि एक और दो पर मुख्य काम करते हुए तीन और चार पर काम अगर करेंगे तो हम सही सही शिक्षा भी दे पाएंगे और उसके तहत एक सही समाज को सुनिश्चित करने का काम कर पाएंगे। तो उसकी दृष्टि से देखेंगे तो नेक्स्ट में, नेक्स्ट, नेक्स्ट, या तो हम लोग जो ओवरऑल काम को देखेंगे तो यह है कि एक को सुनिश्चित करने के लिए clarity of all encompassing resolution को सुनिश्चित करने के लिए मानव का लक्ष्य क्या है उसको पहचानने का और उसको कैसे पूरा किया जा सकता है उसको देखने का काम कर रहे हैं। फिर इसके लिए जो प्रयास किया जाना है उसमें पहले ह्यूमन एजुकेशन एंड संस्कार से शुरू करके जो मानवीय आचरण से जीने की बात है, मानवीय संविधान की बात है और मानवीय व्यवस्था की बात है, इतने पर काम करने का प्रयास कर रहे हैं। और जैसे जैसे इसमें आगे बढ़ते हैं तो फिर ये जो तीन और चार का काम है कि analysis of the problem and effort to get rid of the problem, ये काम चलता रहेगा। इसमें देखेंगे तो मुख्य काम एक और दो का है जो कंटिन्यूअस होने वाला काम है, और समय समय पर ये तीन और चार का काम है जो टेम्परेरी नेचर में है, क्योंकि एक बार प्रॉब्लम सॉल्व हो गया तो फिर उसकी जरूरत नहीं है आगे कंटिन्यू करने की। तो इतने के साथ देखेंगे नेक्स्ट, राजल भैया नेक्स्ट में जा सकते हैं जी। तो अल्टीमेटली ये जो लक्ष्य की बात हुई थी, पांच है ना लक्ष्य जो हम ह्यूमन बीइंग के लिए पहचान सकते हैं उसकी बात, और उसको पूरा करने के लिए कम से कम ये पांच सिस्टम्स की बात, और उस पूरी प्रक्रिया को देखेंगे तो सेल्फ डेवलपमेंट से शुरू करके टीम डेवलपमेंट और सोसाइटल डेवलपमेंट की बात को हम लोग है ना एक Holistic approach के साथ, एक Solution-centric Solution Effort के अप्रोच के साथ हम लोग कर रहे हैं। और इसमें भी देखेंगे तो ये जो सेल्फ डेवलपमेंट और टीम डेवलपमेंट की बात है, है ना, ये जो सत्र हम लोग करते हैं महीने में एक बार, वो इस दोनों को सुनिश्चित करने के अर्थ में है, ताकि अल्टीमेटली हम सब लोग ना as a team societal development के लिए काम कर सकें, एक मानवीय समाज को, ह्यूमन समाज को सुनिश्चित करने के लिए कर सकें। तो इतनी बात मुख्य रूप से हमको शेयर करनी थी आप लोग के साथ। इसको मैं पूरे को समाप्त कर देता हूँ। राजीव भैया आगे चल सकते हैं जी। तो समाप्त करना तो आसानी है क्योंकि सारी बातें हो चुकी हैं। Working on holistic solution will result into these three things which we have already talked about. The initial step is our self-development, preparation and providing well education to the next generation. Gradually and naturally value-based education will follow. The conference is to share our experience and encourage them. जी, तो इतनी बात हमारी तरफ से रखनी थी इस कॉन्फ्रेंस के संदर्भ में और जो प्रयास हम लोग कर रहे हैं उसके संदर्भ में। तो इस पर कोई प्रश्न है तो अब हम लोग ले सकते हैं अगर समय है तो। उसके बाद आगे का जो भी कॉन्फ्रेंस के लिए काम किया जा रहा है उसको राजल भैया रखेंगे या और जो भी जिनकी जिम्मेदारी में है वो शेयर करेंगे। ठीक, तो इतने पर कोई प्रश्न है तो बताइए।
जी सर, अ, मेरा प्रश्न ये बन रहा था, एक्चुअली प्रश्न नहीं है, अ, थोड़ा सा मैं क्लियरिटी चाहता हूँ कि जो हमारे फर्स्ट दो अप्रोच की बात हमने की, जिसमें फर्स्ट अप्रोच हम अ, जो सिम्टम्स है उसी को एलिमिनेट करने की कोशिश कर रहे हैं और दूसरे में प्रॉब्लम सेंट्रिक। तो इसका कोई अगर आप अ, एक एग्जांपल दे सके कि जिससे ये तीनों तीनों तरीके से कैसे अप्रोच क्या होगा when we are uh, trying to eliminate the symptoms, when we are trying to get uh, relief, तो ये दोनों मुझे एक जैसे दिख रहे थे, इसलिए अगर कोई एक एग्जांपल से इसका अप्रोच में क्या डिफरेंस आएगा ये अगर आप uh, बता सकें तो ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ पाएंगे।
नहीं, वो तो एग्जाम्पल तो मैंने लिया ही था, आपका ध्यान नहीं गया होगा। हम लोगों ने हेल्थ वाला एग्जाम्पल लिया था कि अभी क्या है, शरीर को कैंसर हो गया।
जी सर। जी।
बेसिकली देखेंगे तो प्रॉब्लम क्या है, अनहेल्दी बॉडी।
जी।
कैंसर होना उसका सिम्टम है।
तो अभी तो हम अनहेल्दी बॉडी को भी एड्रेस नहीं कर रहे, हम तो सिर्फ कैंसर को एड्रेस करते हैं।
हम्म हम्म,
ये समझ में आया?
जी जी जी।
तो कैंसर का ट्रीटमेंट करना, it is treating the symptom, not even the problem.
हम्म हम्म हम्म।
हम ये देख सकें कि अनहेल्दी बॉडी ये प्रॉब्लम है, तब उसको ट्रीटमेंट सोचने जाएंगे तो फिर ये सोचेंगे कि भाई अनहेल्दी बॉडी से कैसे फ्री हों,
हम्म हम्म हम्म।
भी नहीं सोचते। फिर अनहेल्दी बॉडी से छुटकारा पाने से भी ज्यादा महत्वपूर्ण क्या है कि हमारा शरीर स्वस्थ कैसे रहे, इस पर बात करें। ये Solution-centric approach. तो ये समझना शरीर स्वस्थ कैसे रहे और फिर उसके लिए काम Solution-centric Solution Effort है।
हाँ लेकिन जी जी।
इससे क्या होगा, शरीर स्वस्थ रहेगा, उससे क्या होगा, कैंसर नहीं होगा। कितना बढ़िया है, तीनों चीज क्लियर हो गया अभी आपको।
हाँ ये इसमें थोड़ा सा वही पहले दो में मुझे यही अ, स- अ, लग रहा है कि हम दोनों भी केस में सिम्टम्स को ही ठीक करें, जैसे कैंसर हो गया है तो उससे जो वेदनाएं हो रही हैं उस वेदनाओं को अ, शमन करने की कोशिश हम कर रहे हैं, और फिर अ, अ, दूसरे में भी वैसे ही लग रहा है, मतलब मुझे वो क्लैरिटी नहीं बन रही है अभी भी।
तो जरा क्लियर कर लीजिए, किसी को कैंसर हुआ, आपने उस पार्ट को काट के हटा दिया,
जी।
तो इससे क्या अनहेल्दी बॉडी हेल्दी हो गया
हाँ हाँ ठीक ठीक।
कि नहीं हुआ?
ठीक हाँ।
नहीं हुआ ना।
तो ये सिम्टम्स को ठीक किया हमने।
ये सिम्टम ट्रीटमेंट करना है, वो अनहेल्दी तो है ही, वो साल भर बाद फिर वापस आ जाता है आपके पास।
हाँ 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 हाँ।
ठीक है ना। अगर अनहेल्दी बॉडी का ट्रीटमेंट आपने कर दिया होता तो शरीर हेल्दी हो गया होता, तो नहीं आता लौट के।
जी जी जी।
अब हम लोग उसके आगे एक बात कह रहे हैं कि ये अनहेल्दी बॉडी इसलिए हो रहा है क्योंकि वो हेल्थ को नहीं मेंटेन किया जा रहा है। हेल्थ को मेंटेन क्यों नहीं किया जा पा रहा है?
हम्म हम्म,
क्योंकि हेल्थ ऑफ द सेल्फ ही ठीक नहीं है। ठीक है, इसलिए वो हो नहीं पाता।
जी जी। हम्म हम्म हम्म
हमको ध्यान है कि झाबुआ एक जगह है मध्य प्रदेश में, है ना,
हम्म हम्म,
आदिवासी जिला है। वहां पर एक वर्कशॉप हम लोग कर रहे थे, मेघनगर नाम की एक जगह है वहां पर। और वो जो वर्कशॉप हो रहा था वो एक जीवन ज्योति हॉस्पिटल नाम का एक जगह है, उसमें हो रहा था। ये एक क्रिश्चियन जो है मिशनरीज का हॉस्पिटल है। तो ये जब शिविर चल रहा था तो उनके जो फादर थे, जो उसको पूरा सुपरवाइज मतलब वो करते थे, हेड करते थे, उनको हम लोगों ने लास्ट दिन बुलाया कि आपका क्या ऑब्जर्वेशन है बताइए। तो उन्होंने ये बताया कि मैं तो शिविर अटेंड नहीं किया हूँ वर्कशॉप को, लेकिन मैं दो बातें नोटिस किया हूँ। एक तो इतने लॉन्ग आवर तक आप लोग का सेशन चलता है और लोग सब अंदर बने रहते हैं।
ये तो मैं किसी सरकारी ट्रेनिंग में देखा नहीं पहले। दूसरा ये कहा कि इतने लॉन्ग आवर के बाद भी जब लोग निकलते हैं तो बड़े उत्साहित रहते हैं और और चर्चा करते रहते हैं। तो मैंने तो अटेंड नहीं किया, लेकिन मैं इससे मोटिवेटेड हुआ और मैं अगली बार करूँगा। और वो अगली बार आए और अगली बार जब उन्होंने किया वर्कशॉप तो उन्होंने अपना ऑब्जर्वेशन ये बताया कि हम 20 साल से इसको चला रहे हैं, है ना।
जी जी।
जो आदिवासी लोग बीमार होते हैं उनको हम छः छः महीना अपने यहाँ रखकर इतना इंटेंसिव केयर करके स्वस्थ करके भेजते हैं और छः महीने साल भर में वो फिर भी वापस आ जाते हैं। तो हमको लगता था कि क्या करें हम इनके लिए, ठीक है ना। लेकिन अब ये समझ में आया कि हम तो उनके बॉडी को ही ट्रीट कर रहे हैं, सेल्फ को तो कर ही नहीं रहे। और as long as the self is in problem it will bring the body in problem, और फिर वो आ ही जाएँगे हम लोग के छह महीना साल भर बाद। तो ये है दृष्टि का बात कि ये हमको नहीं दिखता कि ये जो शरीर को स्वस्थ कर दिया, मन को स्वस्थ नहीं किया तो फिर लौट के आ जाएगा वो। आया समझ में?
जी जी सर, जी कुछ ठीक सर।
नमस्ते सर।
नमस्ते नमस्ते राजुल भैया, अपने पास टाइम कितना है बताइए, क्योंकि आपको एक और प्रेजेंटेशन होना है ना।
हाँ गणेश जी, इसके बाद चारण जी का होना है तो चारण जी से पूछ लेते हैं। चारण जी नमस्ते।
मैं मैं तो बस सुनने वाला ही हूँ। आपने कहा क्लोजिंग और मेरी तरफ से तो कुछ ऐड नहीं करना।
नहीं नहीं, आपको क्लोजिंग रिमार्क देना है चारण जी।
बस मैं मैं धन्यवाद कह देता हूँ आप उस क्लोजिंग मान लो।
ऐसा करेंगे कि
और जो जो लोग बात पूछना चाह रहे हैं उनको अगर अ, संतुष्ट कर पाए तो बेहतर है।
ठीक है ना, हम लोग ये लास्ट सेशन लास्ट क्वेश्चन ले लेते हैं
ठीक है गणेश, ठीक।
और उसके बाद जी नमस्ते, बताइए।
Thank you sir. नमस्ते, अ, मेरा नाम संबोधि है, मैं ट्वेंटी फोर इयर्स की हूँ। सो, मेरा एक क्वेश्चन था कि अगर हम माइंडफुली प्रोड्यूस कर लें, प्रोडक्शन में हम माइंडफुल हो जाए, बट अगर मैंने आज ये समझ लिया और मैं अपना प्रोडक्शन माइंडफुल कर लूँ, पर जो मेरा कंज्यूमर है अभी तक तो वो नहीं समझा हुआ है, तो वो तो मतलब कंज्यूमर तो माइंडलेसली खरीदेगा, तो मैं उसको कैसे कंट्रोल कर सकती हूँ?
जी।
अब जो मुझे इस वर्कशॉप से समझ में आया कि ओवरऑल हम लोग एजुकेट करेंगे तो हमारा वो चीज़ सोल्यूशन आ जाएगा, बट अभी क्योंकि अभी मैं काम करना चालू करी हूँ, तो मुझे ऐसा लगता है कि मुझे ऐसा कुछ करना है जिससे कि मैं बेटर के लिए कंट्रीब्यूट करूँ। तो मैं ऐसा क्या कर सकती हूँ कि आप मुझे हेल्प कर सकते हो उसके अंदर?
जी, तो अभी जब हम लोग ने बात किया ना, स्लाइड को अगर आप देखेंगे ना, तो अगर ठीक से चलना होगा तो ये सब करना पड़ेगा, ठीक है ना, कि हम अपने नीड को आइडेंटिफाई करेंगे, एक दूसरे के साथ संबंध का भाव रखेंगे, ठीक है ना, हम उसका उत्पादन करेंगे सस्टेनेबल ढंग से, ठीक है ना,
जी। हम्म। हम्म, जी।
चीज जो सबकी जरूरत है, फिर उसको हम एक दूसरे के साथ आदान प्रदान करेंगे संबंध आधारित ढंग से,
हम्म।
उसका सदुपयोग करेंगे। अब ये सब चीजें तो अभी बहुत सारी मिसिंग है, जो आप ठीक कह रही हैं ना कि नहीं है वो अभी, अभी क्या करें, तो दो करनी है पड़ती है इसमें।
हाँ। वही।
एक तो अगर हमको ये दिखने लगा कि क्या सही है उत्पादन करना, वो हम उत्पादन करेंगे और सही ढंग से करेंगे, एक काम।
हाँ।
दूसरा, उसको संबंध ऑलरेडी हमारे साथ जो संबंध में है उनके साथ आदान प्रदान करना शुरू करेंगे, ठीक है।
ठीक है।
तो वहां से शुरू करेंगे, धीरे धीरे हमारे चारों तरफ जो माहौल बनता है और हमारे संबंधी बनते हैं उनके साथ ये काम शुरू होता है। आप कहाँ पर हैं अभी?
जी। भीलवाड़ा। अ, कृष्ण गोपाल जी को आप शायद जानते होंगे, मेरे फादर हैं।
जी जी, अच्छा, बढ़िया।
हाँ जी।
तो अभी तो आपके लिए एक अच्छा वातावरण है भीलवाड़ा में। भीलवाड़ा में कम से कम मेरा अनुमान है कि तीस चालीस लोग तो इससे गुजरे हुए हैं, है ना, जो इस बात को सुनते हैं, समझने की कोशिश करते हैं या समझे हैं और उससे उत्साही हैं।
जी।
तो क्या उत्पादन कर रहे हैं आप?
अभी तो मैं एक्चुअली मार्केटिंग में हूँ और वही मेरा और पापा का सबसे बड़ा प्रॉब्लम ही यही चलता है कि मैं जो जॉब कर रही हूँ वो एकदम अगेंस्ट ये है, मैं हर चीज को ज्यादा से ज्यादा बेचने की कोशिश कर रही हूँ। तो पापा भी बोलते हैं कि तू तो एकदम ही नेगेटिव में काम कर रही है। तो अब क्या?
तो पापा थोड़ा जल्दी कर रहे हैं अभी, पापा थोड़ा पापा थोड़ा जल्दी कर रहे हैं अभी आपको ऐसा बोलकर, है ना, उनको कोशिश यह करना चाहिए कि पहले एक बार इस पूरी बात को आप सुन लें, समझ लें, है ना, तो फिर क्या ना हम लोग धीरे धीरे रास्ता निकालेंगे।
<laughs> जी।
वो हड़बड़ी हड़बड़ी करने जाते हैं तो रास्ता नहीं निकलता है, है ना।
समझ गए। तो आप ऐसा कह रहे हैं कि अभी पहले मैं ये सब कुछ समझ लूँ, एक बार सारा इनटेक कर लूँ, और फिर हम ये सोचेंगे कि हमें कैसे सही करना है।
जी हाँ, तो धीरे धीरे हम लोग रास्ता निकालेंगे। ठीक है।
पर अभी जैसे मेरा मेरा मन है कि मैं एक अपना खुद का बिजनेस स्टार्ट करूँ ताकि मैं घर पे रह सकूँ। अभी मैं जयपुर रहती हूँ काम के लिए। तो वो चीज़ होने के लिए मेरे को खुद का, जैसे अभी तक क्योंकि मैंने फैशन कम्युनिकेशन से पढ़ाई करी तो मेरे दिमाग में जो चीज़ आती है कि फैशन ब्रांड स्टार्ट करूँ क्योंकि मुझे पैशनेट हूँ मैं उसके लिए।
जी
बट मुझे पता है कि वो चीज़ कैन गो नेगेटिव ऑल्सो, क्योंकि कंजम्पशन अननेसेसरीली एक्स्ट्रा हो गई होगा, क्योंकि मैं देख रही हूँ अपने अभी के करियर में भी कि बहुत कंजम्पशन है।
जी
तो मैं ऐसा कुछ नहीं करना चाहती जिससे मैं और मतलब नेगेटिव में ही पृथ्वी को लेके जाऊँ।
जी ठीक बात है, ठीक बात
तो फिर मैं क्या, मतलब मुझे क्या करना चाहिए, मुझे क्या चुनना चाहिए कि मैं अपनी जॉब ही करते रहूँ या फिर ये स्टार्ट करूँ या फिर नहीं करूँ।
है। मैं तो ये सजेस्ट करूँगा कि आपके पिताजी को भी हड़बड़ी नहीं करनी चाहिए और आपको भी हड़बड़ी नहीं करनी चाहिए, है ना।
हम्म।
<laughs> तो
नहीं हर इस नहीं नहीं हड़बड़ी नहीं, मतलब मुझे अब जयपुर में रहती हूँ, मैं दूर रहती हूँ घर से, तो मुझे उतना अच्छा नहीं लगता है। मेरे को लगता है कि मैं अपने घर पे मम्मी पापा के साथ रहूँ।
ये, ये दूर रहते हैं ना, ये अपने आप तो इंसिडेंटली तो नहीं हो गया, उसके लिए तो पूरा प्रयास किया गया ना।
वैसे। हाँ। <laughs>
इस साल का प्रयास, और आपके पिताजी पहले से ही प्रयास कर रहे होंगे, उसके तहत आपको चौबीस पहुँचा दिए जयपुर और आप पहुँच गए।
चलो,
अभी उसको अगर ठीक करना है प्रोसेस को तो कुछ टाइम तो चाहिए ना,
जी। हाँ हाँ।
क्योंकि हड़बड़ी में आ जाएँगे तो फिर वहाँ आकर परेशान होंगे, फिर वापस जयपुर चले जाएँगे। ठीक है
सही सही सही, ठीक है। Thank you.
जी, तो इसलिए धैर्य से थोड़ा चलते हैं तो धीरे रास्ता दिखेगा।
बिल्कुल। जी बिल्कुल। Thank you so much.
बड़े
Ji thank you sir.
बहुत अच्छा, थोड़ा थोड़ा समय लेके समझते हैं पूरी बात को, है ना।
जी जी सर बिल्कुल। आज बहुत अच्छा लगा सर, वर्कशॉप में मुझे बहुत ही अच्छा लगा, मैंने पहली बार आपका वर्कशॉप अटेंड किया।
बहुत थोड़ा समय। जी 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 जी।
मजा आ गई एकदम। <laughs> इतना एंजॉय नहीं किया मैंने uhv के वर्कशॉप को कभी, जितना आज के एक घंटे के सेशन में मैंने एंजॉय किया उसको।
हाँ, सही बात, सही बात।
जी।
ठीक है, बढ़िया। तो मैं अपनी तरफ से यहाँ रोक लेता हूँ और अ, जो है अ।
शुक्रिया।
Thank you sir. आप हमारा समय आगे बढ़ रहा है।